इस्टेट दो हजार तेई दी नोटिफिकेशन होच किया है नोटिफिकेशन विच दो विशेश गला है पहली गल है कि कदो टेस्ट कंड़क्ट किता जाना है बारां मार्च दो हजार तेई नू टेस्ट कंड़क्ट किता जाना है और ऑनलाइन फॉर्म फिल किते जाने हैं थाई फर्वरी दोहजार तेई देविच समा बहुत कट है पंजाब जहां बार देज कोई वी विद्यार थी जड़े बीएड जान डीएलेड विच अडमीशन ले चुक्के हैं बेशको फर्स्ट स्मिस्टर विच हन ओए टेस्ट विच अपियर हो सकते हन ते इस टेस्ट होना है क्योंकि पन्जाब गौर्मेंट समब्ना वदे है की क्लिक करना है तो ओप्शन मिलन गया इंच्रक्षन निउ रिजिस्टेशन लॉगिजार थी उस्विच अपियर मुझान सकते हैं एंसीटी दी गाइडलाइन अंसार डी एल एड विच जहां बी एड कोर्स विच तुसी कर चुके हो जा अपीरिंग है एक्जाम दे सकते हो कोई वी मिनिमम जा मैक्सिमम एज नहीं है इस टेस्ट लई जेड़े विद्यार थी पंजाब तो बारी स्टेट दे हन उना नो जनरल केटागरी विच कंसिडर किता जाएगा विद रिगार्ड तो फीस मतलब उना दी जनरल केटागरी दी फीस लगेगी जो कि एक हजार एक प इस्टेशन कराउन तो बात कैंडिडेट नो लॉग इमेल आइडी करना होएगा ते प्रसीड टू नेक्स्ट स्टेप जेड़े की होंगे बेसिक डिटेल अपलोड फोटो एंड सिगनेचर फिल अकैडमिक डिटेल फिल टेस्ट डिटेल कैंडिडेट प्रव्यू फीस कर नहीं हों कीती जा सके रकेंडिडेट सिर्फ एक कैटागरीविच ही अपलाई कर सकते हैं वें फार एक्जेम्बल यह बीएड वालिया नो चाहिदा है के ओ पेपर वान ते टू दोनों ही फिल कर दें, जदो तक फी पेइमेंट नहीं होंदी तो अड़ी एप्लिकेशन फॉर्म कम्प्लीट नहीं मनिया जाएगा, सारी इंफोमेशन तुसी केरफुली पर नहीं है, अदरवाइज इंकोरेट थी इंफिल करना है, फादस नेम फिल करना है, मोबाइल नमबर फिल करोगे, थे सÈंड ओटी पी ऑन मुबाइल, अपने कोड मोबाइल रख लेना है, ओटी पी एक दम आ जाएगा, ओटी पी ऑन तो बाद एक दम तो आपनों ओटी पे ते फिल करना पड़ nerede पीड nueva ओड़ तुसे फिल करोगे उस तो बाद तुसी पासवर्ड रखना है पासवर्ड लई कंडिशन है कि नुमेरिकल वैल्यू मिनिमम वन चाहिदी है मैं एक ते दो अपने पासवर्ड चे जरूर रख्या है उस तो बाद मैं जे अपना नाम ही पासवर्ड रख्या है मिनिमम वन अपर केस जरूर रखना है दूजी कंडिशन है मिनिमम वन लोवर केस जरूर रखना है फॉर एक्जाम्पल एक दो टी आई आर ए टी एच ओके मैं एक अपर केस रख लिया है बाकी लोर केस रखे ने हम कंडिशन हो गी है लास्ट स्पैशल करेक्टर होना चाहिदा है स्पैशल करेक्टर मैं जिवें हैश रख लिया है तुसी एट दा रेट आफ रख सक दे हो कॉस कर दे हो पासफर्ड फिर तो दुबारा फिल किता जानदा है कनफर्म करन ले ओ तो अपनी डाइरी ते लिख लेना चाहिदा है हां आगे जाके सेव भी कर सकते हो उस तो बाद तुसी सब्मिट दा बटन क्लिक कर दे हो तो ए इन्फोमेशन तो नेक्स्ट पेज खुल जाए जाना है मदर्स नेम फिल करोगे जैंडर क्लिक करोगे अधार कार्ड नंबर यह जरूरी है अधार नंबर तुसी पूरा फिल करोगे ते इत्थे इंस्ट्रक्शन है I hereby give my consent for using my अधार to authenticate my identity in future if required तुसी इत्थे क्लिक कर देंदे हो क्लिक करन तो बाद एड्रेस तो अड़ा जो है अड्रेस फिल इत्थे किता जाएगा state district इत्थे इत्थे चूज कर लोगे state इत्थे चूज कर लोगे pin code फिल कर दोगे जे कर सेम अड्रेस ही तुसी चौन दे होगे permanent address for correspondence ले यूज किता ज तुसी इत्थे सिर्फ क्लिक कर देना है इत्थे क्लिक करना सेम अड्रेस इत्थे copy हो जाएगा जे करो different है तो तुसी इत्थे different address जो correspondence यूज करना चांदे हो इत्थे fill कर सकते हो information fill करन तो बाद तो अनो login करना होएगा तुसी login वीच इत्थे click कर दे हो तो अड्राही email address already registered हो जिस्ते उसनों click कर देना है और password जो तुसी dairy ते लिखिया होया इत्थे click fill कर देना है fill करन तो बाद captacia आएगा जो इत्थे code लिखिया होया है तुसी इत्थे exact fill करना है for example इत्थे click करोगे 690 मैं इत्थे करता 690 FAD small ने FAD small है इस तो बाद मैं login दा click कर दांगा इस तो बाद save and next नो click किता जाएगा dear candidate by updating your DOB you your academic detail already filled with less than minimum age if any okay मेरी पहला तो फिल किती हुई है information that is why मैं नो okay करदांगा तुसी ये information नहीं परोगे थे तो अड़ेली दोबारा नहीं next step थोड़ा जा technical है जिस करके विद्यार्थी discourage हो जान दे हन पर बिल्कुल भी discourage होन दी जुरूरत नहीं है photo ते signature दो images upload करने है photo ते signature दो तुसी ये थे चीजा अपलोड करने है इसना size जहां format की होना चाहिदा है JPG, JP, EG ये PNG कोई format होना चाहिदा है dimension किनी होनी चाहिदी है width 300 ते height भी photo दी 300 pixel याद रखना है हो नहीं मैं करके 10 नहीं तुसी उस तरह कर सकते हो size image दा की होएगा 200 तो के भी तो बद नहीं होएगा थोड़ा जा difference है signature दे size विच मनलो 300 maximum width है ते 90 height है इथे height काफी कट गई है हाँ size of signature 200 के भी जहां उस तो कट ही होएगा हुन इस नूँ असानी ना करना किस तरह है तुसी online image resizer नूँ यूज को रो for example मैं इते fill किता है online मैं इते fill किता है online image resizer ते इदे विच्चो मैं choose केड़ा किता है reduce image dot com ये वाला choose किता है सिद्धा तुसी ए वी fill कर सकते हो reduce images dot com इस नूँ click किता ते इस तो बाब और ये मैं ये दस लगा हां कि तुसी किस तरह अपनी image नूँ उस size विच लेके आना है उससे width ते height नूँ कि मैं resize करना है okay मेरे को photo खिची पही है इस board ते और signature किते पहे हैं मैं select image नूँ click किता हुन मैं वो software चला रहा हां online अपनी photo नूँ resize करन ली ये दे विच्चो for example मैं ये photo नूँ select कर लिया select करन तो बाद open नूँ click किता open नूँ click करन तो बाद मेरे को ये photo इस resizer विच आ गई resizer नूँ अप करके मेरे को ले थे width ते height ते मिनू pixel चाहिए देने मैं उनने क्योंकि pixel देते हो ने मैं थे click किता इते pixel click हो गया ते मिनू चाहिए है width किनी सी चाहिए इते जाके मैं लिखी हुई है already तो अनूँ दिखा दमा sorry इती सी इमेजली 300 width है height भी 300 है 200 kb है हुन मैं इस नूँ की करन लगा है इते मैं फिल किता है 200 कर दता है 300 चाहिए दी है मैंने छोटी कर दती है 200 200 है ना sorry मैं इते click करके इते click करके 300 दी जगाते 200 click करता है is the size और height automatically 200 start है दोनों ही 300 तो cut है और pixel हन सो मेरे जो condition दिखती गई है उसनों fulfill कर दी हन इस तो बात कुछ नहीं करना resize image नूँ click कर देता image resize होके तो अडिकोल आ गई तुसी download image नूँ click कर देना है तो अडि ही जो computer है जिसते तुसी कर रहे हो तो किसे folder विच जा download विच ओ फोटो resize होके आ गई है इते click करो show in folder ओहो image किस folder विच save होई है ओ पता लग गया इनूँ तुसी click किता तो अडिकोल ओ image आ गई छोटे size विच होके so इस तरह ही signature कर लेने हन वापस चल दे हाँ अच्छा सेम इसे तरह select image मैं signature अपने click किते for example मेरे signature ए हन तीरत सिंग okay मैं इसनों open किता तीरत सिंग जो मेरे signature हन इते image आ गई इसनों मैं छोटा size विच करना है size किनना है कि height जड़ी है 90 चाहिदी है मैं इते लिखी होई है height किनी चाहिदी है height 90 चाहिदी है width 300 है फिर मैं कि किता कि इते 90 height चाहिदी है मैं इते 90 फिल कर देता इनों delete करता delete हो गया 90 फिल किती height already width किनी 300 कट है और मेरे pixel पहला तो select किते होई हन इस तो बाद मैं resize image इमेज नों क्लिक किता resize होके मेरे को लागी image मैं download image ते किता और तो अड़े folder विच save होगी जित्थो तुसी हुन upload कर देनी है अपने online form ते ओही image वापिस चल दे हाँ upload photo थे ठीक upload photo थे select image for example इते है हना ए तुसी image इससे तरह जड़ी भी image तो अड़ी आई है for example मेरिया images एहन मेरे कुछ ज्यादा ने तुसी अपनी जड़ी resize होई है उसनों select करना है select करना तो बाद open किता इते image आ गई ओके image upload क्लिक कर देना है image upload होगी इससे तरह select signature जो signature मेरे कुल हन for example मैं ए रखे हैं signature जा ए छोटे हैं ओलरी पहले वीडियो दे पहे हैं इसनों open किता open करन तो बाद इते आ गए upload हो गए so image ते signature upload हो गए मैं save and next ते करांगा अगले step ते आ जाओंगा अगले step which select qualification for example मैं बीड किती होई है okay course name already आ गया subject तुसी जड़े भी हन subject fill करने हन for example इते मैं अपने subject है तुसी बीड दे fill करने मैं कुछ भी इते लिख देता है सिर्फ university select कर लए पास है यस जे तुसी appeared हो अजे तो डी डीलेड जा भी एड नहीं होई first second semester third semester तुसी appeared नो fill करोगे past मैं किल कर देता roll number for example roll number मैं अपना fill कर देता और percentage मेरी किनी है मैं बड़ा ही नलायक विद्यारती रहा हां सो मैं उसनो थोड़ा बदा आकर लिख देना हां 60% okay percentage the sign नहीं देना year किस पास किती है for example 2017 मैं लिख देता है so a detail तोड़ी fill हो गई है click on delete button given on left side of each row to delete already filled detail of a particular जे तुसी delete करना चांदे हो तर delete दा button है ते वो delete हो जाएगा ते तुसी दुबारा fill कर सकते हो so a preview तो decol आ गया है जो information तुसी fill किती है एक बच्च कर लेनी है कि ठीक है जे ठीक है तो तुसी save and next पे fill करते है तो अन्हों पुछे जा रहा है do you want to save these details yes okay नूट क्लिक कर दो और detail तो अदे समने आ गई हुन next की है next है do you have domicile of Punjab पंज साल दा valid certificate चाहिदा है तुसी किसे भी state दे हो जे पंजाब दे हो एथे yes कर देना है category केड़ी नूट ब्लॉंग कर दे हो एथे क्लिक करना है जन्रल नूट करता है मैं एथे क्लिक कर देता तुसी तिन प्रेफरेंस पर नियाहन for example एथे क्लिक किता मैं जलंदर कर देता फिल दूसरे ते मैं कपूर्थला कर देता तीसरे ते हशार पूर जेड़ा भी नजदीक तो अड़े पेंदा है उस तो बाद सेवेड नेक्स्ट एथे को बेसिक डिटेल तो अड़े पर फॉर्म दी जो फिल किता है उस दा प्रिव्यू है तुसी इसनो अच्छी तरह चेक कर लेना है प्लीज रिव्यू फिल्ड देल इन केस हो यू वांट तो चेंज आफ एनी फ प्लीज नहीं अच्छा डेकलारेशन ते क्लिक कर देना है इसनो अच्छी तरह रीड कर लेना है जो में चीजा है के जड़ी इन्फोमेशन दिटी गई है और तू है दूसरा के जो कंडिशन एंस टेसली जुरूरी है और मेरे को लो सारे जरूरी डॉकुमेंट ते है जड़े में उपर फिल किते हैं जे तुसी एस इस इन्फोमेशन नो ठीक मन दे हो जो उते फिल किती है उस तो बाद तुसी से वेंड लॉक नो प्लिक कर दे हो डियर केंडिडेट नो चेंज शेल बी अलॉर्ट वन्स यू लॉक यूर पर फाइल आर यू शोर तू वां तू कंटिन्यू यस मैं ओके कर देता है ये लॉक हो गया है तो बाद अगला स्टेप की है स्लेक्ट पेपर फॉर पी स्टेट दोहजार तेई फिल्ड मार्क ऐज मेंडेटरी ओके सेलेक्ट पेपर हूं तुसी में पेपर वन है पिपर टू है ए अगे मिरे ख्याव हूं तक जड़े त्यारी करदे होन उननों सारी information clear है के पेपर वन फिफ्थ क्लास तक दे टीचर लग देन ली है पेपर टू फिएठ तक दे टीचर लग दन ली है जे तो अडिको क्वारी होवे के की ए पेपर अलग-लग होने हन पेपर बिलकुल अलग होने हन लेकिन दोनों पेपर same day ही हुंदे हन same day ही हुंदे हन जवे seated दा हुंदा है स्वेरे एक paper हो जान दा है दूसरे शामनों हो जान दा है हाँ fees जरूर दुगनी लग दी है जिनने भी fees पता लग दी है लेकिन be ad वालया नो हर हालत विचे suggestion है compulsory नहीं है कि paper 1 ते paper 2 दोनों ही fill करने चाहिए हन क्योंकि government post जे निकल दिया हन ता most probably elementary level दिया भी हो सक दिया हन और एर्थ तक दिया भी हो सक दिया हन जे lower primary जापर primary भी इस मो बोल दिन दे हन चलो नवे नाम new education policy 2020 ने रख लाए हन उस मताबक की लेकिन पंजमी ते अठमी ने मताबक तुसी इसनों समझ के अठमी जमाद तक ले eligible बनो क्योंकि new education policy मताबक तो आनों बारमी तक ले eligible भी जे बनना है तो आनों TET clear करना पाएगा हाँ वखरे हो सक दे हन सो ए मौका बार बार एक कारण क्यों है कि तुसी दोनों पर नहीं चाहिए हन क्योंकि ए जरूरी नहीं है कि सब ए इस टेस्ट नो पास कर लें हो सकदा है एक पास होवे हो सकदा है दूसरा पास होवे हो सकदा है दोनों ही पास हो जन हो सकता है कोई पास ना होए सारी यहां संभाव ना हमा हैं सो कोशिश कर लाने चाहिए दी है जैकर पास कर जाने हां तक government job which appear only compete currently तुसी ज्यादा ready होगे दूसरा कारण है कि तुसी त्यारी कीती हुए है almost 70 to 80 percent जे curriculum लेबस सेम है ता त्यारी कीती हुए यह readiness energy लगाई हुई है ता संभाव ना वह दे रहे है clear हों दी सो ए मैं paper select कर रहे हैं हाँ इत्थे paper बोथ paper one and two इस तो बाद select subject for paper two अच्छा जे कर तोड़ा subject two है ओदर विच paper stream तुसी चूज करनी है social science stream दे हो जान तुसी science stream दे हो sorry okay for example social science चूज कर लिया है इत्थे यह दस देना जरूरी है कि तुसी कोई भी subject चूज करके exam दे सकते हो p.s.t. ने तो अनू नहीं पुछना कि की तुसी ओ ग्रेजुएशन वेच पढ़िया है पर तुस तो अनू ओ ही परना चाहिदे है जो graduation वेच पढ़िया है कारण यह है कि probability ज्यादा होएगी कि तुसी ओ क्योंकि 60 marks दे a set आना है ओ probability पास हों दी बहुत ज्यादा वद जान दी है for example मैं social sciences पढ़ियां हन political science है, economics है, history है, कोई होर social science school subject पढ़िया होया है graduation वेच तहां संभाब नब दे रहे है क्योंकि यह दी कुछ knowledge मेरे कुल है मैं जे math science stream दे subject पढ़िया हम ता है इसनों choose करांगा जे art and craft है इसनों choose करांगा हाँ जे बहुत ज्यादा कोई अजीब तोड़ा चो candidate है के ओ math रिशब दी गल करांगा मेरे student है ओ math विच जिद देखो वो दे रे confident है लेकिन उनने पढ़िया कमर्स है बी कॉम ने हो, so accordingly तुसी यह choose कर सकते हो लेकिन तो हाँ नू 99.9% candidate नू ओ ही चुणना चाहिदा है जो graduation विच subject पड़े हन ते 95% जा इस तो वद भी candidate हन ओ social science ते math stream विच ही ज्यादा आन दे हन so तुसी चूज कर लिया है बाकी music, Sanskrit, Urdu, home science, physical education option है तुसी ले सकते हो, इस तो बाद मैं social science फिल करके इसनो submit कर देता है submit करन तो बाद मेरे सामने, क्योंकि मैं दो ही paper पर रेहन 1000 रुपईया पहले paper ली है, 1000 रुपईया दूसरे paper ली है कोड़ा कुट ना लगे क्योंकि job, government job ज़रूरी है अच्छा, click here to pay for paper one अच्छा, तुसी यथे click करोगे paper one दी fees किवें pay करनी है तो fees किस तरह pay करनी है, पूरी demo नहीं दे सकता है क्योंकि 1000 पी हमें खुराब नहीं कर सकता अच्छा, तुसी यदा चूचूज करना है, जेडा mode तुसी अपनाना चान दे हो अच्छा, तुसी यथे fill करोगे, ओके expiry date card दी fill करोगे, year expiry fill करोगे, CVV card दी back side दे, जो तिन number हों दे हन, ओ तुसी यथे fill करने हन यह 1000 इसलिए आया है क्योंकि मैं general category fill किती सी, जे तो अच्छा जर्व category है तो उस दी fees automatic इते display होईगी, तो उन्हों उन्हें ही fee pay करने पहेगी, तो सारी detail fill करने तो बाद तुसी make payment क्लिक कर दोगे, payment हों ते, उस subject दा, online form fill समझा जाएगा, तो इसे तरह paper second दा, तो इसे तरह paper second दी fees fill कि पे किती जाएगी, उस तो बाद दो तुसी इसनों submit कर दोगे तो यह information last दे display हों दिया, उस ता print तुसी अपने को हर हरत विच जरूर रखोगे, बाकि जो information, password वगएरा है, उसमें एक diary ते, तो उन्हों लेख लेना चाहिए है